प्यारे बच्चों, अस्सलामुलेकुम। आज हम सुनेंगे हुर्फ डाल की कहानी। दुआ के दान्त में बहुत दर्द था और वो दर्द से डो रही थी। दादी ने दानियाल को दुकान से दवाई लाने भेजा। साथ साथ दूद, दही और डाल भी मंगवाई। जब दानियाल को गए बहुत देर हो गए तो दादी का दिल बहुत घबराया। जल्दी से दुपटा ओड़कर दानियाल को देखने निकली। इतने में दादा दर्दी की दुकान से वापस आ गए। दादा ने कहा परिशान नहो मैं दानियाल को देख कर आता हूँ। दूर तक चलने के बाद दादा को दानियाल साहब एक दरख के नीचे खड़े नज़र आये और वो खड़े के दुम्बे देख रहे थे। दादा को बहुत उस्सा आया और दानियाल साहब की खूब शामत आई उन्होंने दादा से माफी मंगी और आएंदा ऐसी हरकत ना करने का वादा कर लिया।